हाय एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। मेरा नाम है अमन बहल। आज सुबह का सेकंड Editorial पढ़ेंगे द हिंदू का, Glimmer of Hope इसका टाइटल है। आपने ऐसी न्यूज़ बहुत सारी सुनी होंगी, न्यूज़ आर्टिकल्स, जिसमें स्कूल्स में, शॉपिंग मॉल्स पे अमेरिका में लोग एक दूसरे को शूट कर रहे हैं। रिसेंटली रॉब एलिमेंट्री स्कूल है टेक्सास का, जहाँ पे पाँच छः साल के उन्नीस बच्चों की हत्या कर दी एक सरफरे ने गोली मार के। तो यूएस का ये जो गन कल्चर है और जिससे शूटिंग्स बढ़ती जा रही हैं, इसी पे लिखा हुआ है आज सुबह का सेकंड Editorial. बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, आपको मज़ा भी आएगा पढ़ के और इन्फॉर्मेटिव भी लगेगा। शुरू करने से पहले एक चीज़ को ज़रूर ध्यान दें, सिर्फ यहाँ पे पढ़ेंगे नहीं बल्कि ग्रामर वोकैब पे अलग से फोकस करना है और सारी ग्रामर वोकैबुलरी जो आप सीखोगे इस क्विज पे आपको अप्लाई करनी है। सॉल्यूशन लास्ट में करवाऊंगा क्लास के, छः क्वेश्चंस आपके सामने हैं, एक ट्राई इनको ज़रूर से दे लेना। चलिए शुरू करते हैं क्लास को, आइए कुछ नया सीखते हैं। चलिए, कह रहा है Glimmer of Hope. देखिए होप का मतलब है उम्मीद यानी कि आशा। Glimmer का मतलब होता है हल्की सी रोशनी, एक झिलमिलाती सी हुई किरण, जैसी आपको सितारों से दिखाई देती है ना टिमटिमाते हुए, उसको बोलते हैं Glimmer. कह रहा है होप की, आशा की, उम्मीद की एक हल्की सी किरण, एक झिलमिलाती सी किरण हमें दिखाई दे रही है। चलिए अब टाइटल पैराग्राफ को देखेंगे, ये किरण कहाँ से आई है। कह रहा है the US still has complex questions to resolve on unrestricted gun ownership. कह रहा है जो अमेरिका नाम का देश है, द यूएस, इसके पास अभी भी हैं, स्टिल मतलब अभी भी, हैज मतलब है, तो ये अभी भी रखता आ रहा है बहुत ही पेचीदा, बहुत ही कॉम्प्लेक्स सवालों को, क्वेश्चंस को। और क्यों रखता आ रहा है, कौन से क्वेश्चंस हैं ये? वो क्वेश्चंस हैं जिनको इसे रिजॉल्व करना है, क्वेश्चंस हैं जिनका अभी समाधान लाना बाकी है। अच्छा, किस चीज़ पे हैं सवाल ये सारे? ये हैं उस गन की ऑनरशिप पे, उस बंदूक के रखने की ऑनरशिप पे जो अनरिस्ट्रिक्टेड है, जो बेलगाम है, जो अनहिंडर्ड है। तो अमेरिका में गन्स बहुत ईजिली अवेलेबल हैं, आपके पास खाना हो या ना हो, थोड़े से पैसों से आप एक गन जरूर ला करके अपने पास अपनी जेब में रख सकते हैं। तो ये जो बेलगाम तरीका है गन ऑनरशिप का, ऑनरशिप का, इस पे कई सारे सवाल जो हैं यूएस के पास अभी भी जारी हैं जिनको इसको रिजॉल्व करना है। अमेरिका की वर्ब है हैज़, क्वेश्चंस आप जानते हैं, रिजॉल्व करना, समाधान करना कॉम्प्लेक्स होता है, बहुत ही पेचीदा, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड। अनरिस्ट्रिक्टेड मतलब जिस पे कोई रिस्ट्रिक्शन ना हो, हिंदी में बोलेंगे इसको बेलगाम, इसको अनहिंडर्ड भी बोलते हैं। इस वर्ड को आज आप बार बार देखेंगे, अनरिस्ट्रिक्टेड और अनहिंडर्ड एक ही बात है।
चलिए ये सारे वर्ड्स, अब ये वोकैब आपके सामने लिखी हुई है हिंदी इंग्लिश दोनों में, कोशिश कर रहा हूँ मैं ताकि सब लोगों को समझ में अच्छे से आए। चलिए इस आर्टिकल की सारी वोकैब पर नज़र डालेंगे ताकि इसको अपने स्मूथली पढ़ सकें। एक लाइक और एक शेयर ज़रूर से दें इस सेशन को। मेरी कोशिश ये है कि यूट्यूब पे बेस्ट क्वालिटी क्लासेस आपको यहाँ मिले, वास्तव में अगर मिल रही हैं तो इस कम्युनिटी को ग्रो करने में ज़रूर हेल्प करें। साथ ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन का सबसे इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है मॉक टेस्ट, और इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ Testbook dot com industry leader है और सभी के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का SSC, railways, banking, UPSC, defence एक सिंगल पैकेज आपको बना करके देता है। तो इससे आप मल्टीपल एग्जाम्स के बहुत सारे मॉक टेस्ट को एक साथ एक ही पैकेज में एक्सेस कर पाएंगे। अब ये सारे मॉक टेस्ट तकरीबन इकतालीस हज़ार हो चुके हैं, इन सभी को आप एक्सेस कर सकते हैं एक साल की वैलिडिटी के साथ थ्री डबल नाइन में और तीन साल की वैलिडिटी के साथ में फाइव डबल नाइन में। लेकिन याद रखें इस पर आपको मिलता है एडिशनल ऑफ अगर आप यूज़ करते हैं कोड वाई डी टेन। कोड को यूज़ करने से एक साल का मॉक टेस्ट पैक आपको मिलता है थ्री सिक्सटी में और तीन साल का आपको मिलता है फाइव फोर्टी में। अच्छा, एक जुलाई को टेस्टबुक अपने पासिस का प्राइस बढ़ाने वाला है, अपने पास अभी दो दिन है, आप फ़ायदा ले सकते हैं। साथ ही अभी आपको छः महीने की एडिशनल वैलिडिटी भी मिल रही है तीस जून तक, तो डबल मुनाफा है। प्राइसेस बढ़ने से पहले फ़ायदा ज़रूर से लें। चलिए, कल हमने छोड़ा था रिप्लेनिश पे, आज के वर्ड्स हैं प्रोलिफरेशन, सेट या ले असाइड, प्री ऑक्यूपेशन, एम्बिट और ट्रांसेंड। चार पुराने हैं, एक नया है। प्रोलिफरेशन आप जानते हैं किसी चीज़ की विकास, ग्रोथ, इंक्रीज, किसी चीज़ की तादाद में बहुत ज़्यादा वृद्धि होना, तेज़ी से उसकी तादाद बढ़ना। The past decade saw a massive proliferation of online services. पिछले डेकेड ने देखा, पिछले दशक ने सौ किया एक बहुत ही बड़े विकास को, डेवलपमेंट को, ग्रोथ को ऑनलाइन सर्विसेज में। आजकल हर चीज़ ऑनलाइन है, ये पिछले दस साल में ही हुआ है। तो ये वर्ड आज आप आर्टिकल में देखेंगे ग्रोथ के लिए प्रोलिफरेशन, इसको एक्सपेंशन और जनरेशन भी बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा सेट या ले असाइड। कम से कम पाँच सौ बार कर चुके हैं इन दोनों इडियम्स को। इनके दो मीनिंग्स हैं। पहला मीनिंग है सेट असाइड ले असाइड का, किसी चीज़ को साइड में रख देना। आपने, आपको अच्छी नहीं लगी, आपको पसंद नहीं आई, आपने कैंसिल या इग्नोर कर दिया। दूसरा इसका मीनिंग है किसी चीज़ को साइड में तो रखना, लेकिन फ्यूचर में यूज़ करने के लिए सेव करना फॉर द फ्यूचर. तो ये सेट और ले असाइड दोनों ही मीनिंग रखती है। आज के आर्टिकल में दोनों मीनिंग ही आप देखोगे। जैसे the court has set aside the provision of reservation for Marathas for state government jobs. Court ने साइड में रख दिया है, सेट असाइड कर दिया है, कैंसिल कर दिया है उस कानून को जो है आरक्षण का मराठाओं के लिए महाराष्ट्र सरकार की गवर्नमेंट की जॉब्स में। तो यहाँ पे मतलब है कैंसिल करने का। लेकिन दूसरा सेंटेंस देखो, all of us should set aside a portion of our income for future. हम सभी को सेट असाइड करना चाहिए, सेव करना चाहिए, बचत करनी चाहिए हमारी कुछ इनकम के एक पोर्शन को फ्यूचर के इस्तेमाल के लिए। तो दोनों मीनिंग आएंगे, ध्यान रख लेना। नेक्स्ट वर्ड है प्रीऑक्यूपेशन।
ये ऑक्यूपेशन और प्री दोनों से बना है। जब आप ऑक्यूपाई होते हैं तो आप बिजी होते हैं, प्री मतलब पहले से। अगर आप प्री ऑक्यूपेशन वाले पर्सन है ना, तो आपको किसी तरह का जुनून है, आपका दिमाग किसी जुनून में हमेशा बिजी रहता है। प्री ऑक्यूपेशन का मतलब ही होता है आपका मेनिया, आपका कीननेस, फिक्सेशन या ऑब्सेशन। जैसे किसी को पढ़ने का जुनून होता है, किसी को नाचने का जुनून होता है, किसी को गेम खेलने का होता है, तो ये आपके सब प्री ऑक्यूपेशंस है। हर preoccupation with money irritates everyone. उसका जो जुनून है पैसे को लेकर के, वो सभी को इरिटेट करने वाला है। अब इसका जो आप सिनोनिम देख रहे हो ना, ऑब्सेशन, इसको आज आप आर्टिकल में देखेंगे। जुनून के लिए इस वर्ड को हम यूज करते हैं। फिर एक वर्ड है एम्बिट, कई बार कर चुके हैं। एम्बिट का मतलब होता है दायरा, scope, purview, domain, sphere, jurisdiction, remit, realm और ऑर्बिट। सब दायरे के सिनोनिम है किसी भी चीज के। Law making powers on police and agriculture fall under the ambit of states of India. कानून बनाने की जो ताकतें हैं पुलिस और एग्रीकल्चर पे, वो फॉल अंडर करती हैं, वो दायरे में आती हैं, एम्बिट में आती हैं, fall under the ambit Bharat के राज्यों के, स्टेट्स ऑफ इंडिया के। तो इस तरीके से वर्ड यूज होता है, आर्टिकल में आप देखेंगे। लास्ट वर्ड है ट्रांसेंड, नया वर्ड है आपके लिए। ट्रांसेंड का मतलब होता है पार चले जाना, किसी चीज़ को सरपास कर देना, पीछे छोड़ देना। Language and culture transcend borders. Language और कल्चर जो है, भाषा और संस्कृति जो है, वो बॉर्डर्स के पार भी चले जाते हैं। तो बॉर्डर्स जो है इंसानों को रोक सकते हैं, लेकिन कल्चर लैंग्वेज जो है बॉर्डर्स के हिसाब से नहीं रुकते। तो ये वर्ड बड़ा अच्छा, अच्छा सा वर्ड है, एडवांस वर्ड है। पांच वर्ड्स अपने आप डिटेल में कर लिए हैं। अब आ जाओ आर्टिकल पे, किस बारे में लिखा हुआ आपको पता लगे। इस पिक्चर को देख लो, आपको समझ में आ जाएगी समस्या क्या है। यहाँ पे पाँच साल के, छः साल के, सात साल के बच्चों को एक सिरफिरा आदमी गोली मार के उनके स्कूल में चला गया। और ये घटनाएं अमेरिका में बहुत आम है, कभी स्कूल में, कभी शॉपिंग मॉल्स में, कभी सड़क पे। और इन सभी घटनाओं का रीज़न क्या है? यूएस के अंदर सबके पास बंदूक होना, और बंदूक वहाँ पे बहुत ईजिली मिल जाती है। लेकिन अब ये जो घटनाएं बढ़ती जा रही है ना, इसके चलते यूएस की सरकार ने एक बिल को पास किया है और इससे यूएस में Glimmer of Hope आ गई है कि लोग राजनीति से भी आगे उठ करके अपनी गन्स को थोड़ा कंट्रोल करेंगे। हमारा आर्टिकल भी ये कह रहा है कि ये एक वेलकमिंग स्टेप है, लेकिन अभी भी बड़े-बड़े सवाल यूएस के सामने खड़े हैं जिसको यूएस को आंसर करना है। सही बात समझ में आ गई। वेलकमिंग टोन आज की और थोड़ी कंसर्न भी है, वेलकम कर रहा है जो हो गया और कंसर्न है जो अभी होना बाकी है उसके लिए। चलिए अब आर्टिकल को शुरू करेंगे। कह रहा है transcending partisan stalemate for the first time in several generations, the US Congress has passed and President Joe Biden signed into law a gun regulation bill to place several important constraints on the proliferation of firearms across the country.
बड़ी अजीब सी स्ट्रक्चर है, देखो ध्यान से समझ में आएगी। कह रहे ट्रांसेंड करते हुए, अभी बताया था आपको ट्रांसेंड करना मतलब पार चले जाना, गो बियॉन्ड करना। कह रहे पार जाते हुए, पीछे छोड़ते हुए, सरपास करते हुए एक ऐसे गतिरोध को, स्टेलमेट को, डेडलॉक को। डेडलॉक क्या होता है? एक ऐसी सिचुएशन, स्टेलमेट या डेडलॉक, एक ऐसी सिचुएशन जहां पे ना आप आगे जा सके ना पीछे आ सकें, गतिरोध बोलते हैं इसको हिंदी में। और देखो पार्टीशन का मतलब होता है जो दलबाजी से रिलेटेड हो, जो पार्टी से रिलेटेड हो, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक। कह रहे डेमोक्रेटिक पार्टी पार्टी और रिपब्लिक पार्टी के बीच में जो स्टेलमेट आया हुआ था, जो गतिरोध आया हुआ था, कह रहे उसको ट्रांसेंड करते हुए, उसको पीछे छोड़ते हुए, और कब? पहली दफा, फॉर द फर्स्ट टाइम। और कब, कहाँ पे? पिछले कई जनरेशन्स में, पिछली कई पीढ़ियों में। हुआ क्या? कह रहे आज जो है ना यूएस की जो कांग्रेस है, यूएस की कांग्रेस का मतलब यूएस की पार्लियामेंट, कह रहे आज यूएस के संसद ने पास कर दिया है या वो पास कर चुकी है, और प्रेसिडेंट जो बाइडन इसको साइन इनटू भी कर चुके हैं एक लॉ में। साइन इनटू करने का मतलब होता है किसी को किसी चीज़ में बदल देना, है ना। तो इन्होंने साइन इनटू भी कर दिया है, एक लॉ में बदल भी दिया है कानून में, और किसको? एक गन रेगुलेशन बिल को। और क्यों है ये बिल? ये प्लेस करेगा, ये रखेगा कई सारी महत्वपूर्ण कंस्ट्रेंट्स को, पाबंदियों को, रेस्ट्रिक्शंस को, जो है प्रोलिफरेशन पे, विकास पे, डेवलपमेंट पे, ग्रोथ पे, फायर आर्म्स की, बंदूकों की, पूरे के पूरे देश में, अमेरिका में, अक्रॉस द कंट्री. सेंटेंस थोड़ा सा अजीब बना हुआ है, स्ट्रक्चर मैं आपको समझा दूंगा, मीनिंग समझ गए ना। पिछले कई जनरेशन में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि ये पार चले गए हैं एक ऐसी राजनीति के स्टेलमेट के जो इन दोनों पार्टियों के बीच में वहाँ होता है। और ऐसा होते हुए क्या हुआ, अमेरिका की संसद ने पास कर दिया और जो बाइडन ने साइन इनटू कर दिया एक गन रेगुलेशन बिल को। पास किया है गन रेगुलेशन बिल, है ना, और साइन इनटू भी किया है गन रेगुलेशन बिल। और ये क्यों था, ये रखा, ये था इसलिए कि ताकि रखा जा सके, प्लेस किया जा सके कई सारी महत्वपूर्ण पाबंदियों को जो है बढ़ने पे, विकास पे, प्रोलिफरेशन पे, बंदूकों के, फायर आर्म्स के पूरे अमेरिका कंट्री में, अक्रॉस द कंट्री. अब सेंटेंस की स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गई होगी। यूएस कांग्रेस की वर्ब है हैज पास्ड। जब कांग्रेस ने इसको पास किया और जो बाइडन ने इसको साइन इनटू किया, एक लॉ में बदला, तब ये ट्रांसेंड कर रहे थे, पार जा रहे थे इस राजनीति के स्टेलमेट के। ये ट्रांसेंडिंग जो है प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन है। दो काम एक साथ हो रहे होते हैं ना, पहले को मेन वर्ब बना दो, दूसरे को वर्ब के आईएनजी फॉर्म से लिख दो। Eating my dinner I was talking to my mother, खाना खाते हुए मेरी मम्मी से मैं बात कर रहा था। वैसे transcending the stalemate US Congress has passed. Constraint का मतलब होता है पाबंदियां, रेस्ट्रिक्शंस, हिंड्रेंस भी बोलते हैं। प्रोलिफरेशन आप देख चुके हो, ग्रोथ, इंक्रीज, किसी चीज़ की तादाद में बढ़ा, बढ़ोतरी होना। फायर आर्म्स का मतलब होता है ऐसे आर्म्स, ऐसे हथियार जिनसे फायर निकले, कहने का मतलब है असला बारूद वाली बंदूकें, वेपन्स या एम्यूनिशन। चलो आगे बढ़ेंगे, ये सारे वर्ड्स आप देख लेना, स्टेलमेट, गतिरोध। अच्छा ये ट्रांसेंड वर्ड है ना, इसके जैसा एक और वर्ड है ट्रांसपायर, मैंने लिख दिया है क्योंकि मैं इनमें दोनों में बड़ा कंफ्यूज होता था।
ट्रांसेंड का मतलब होता है पार चले जाना। ट्रांसपायर का मतलब होता है हैपन या ना अकर होना या घटित होना। किसी घटना के घटित होने को, टेक प्लेस करने को हम बोलते हैं ट्रांसपायर करना। अजीब सा वर्ड है, दोनों कंफ्यूज मत करना। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है the bipartisan gun reform law titled the Bipartisan Safer Communities और BSC Act was passed earlier in the Senate with a final vote of 65 to 33, including 15 Republicans who joined Democrats in support of the measure. And then at the House of Representatives by a margin of by 234 193 votes, with 14 Republicans crossing the aisle to vote. अब ये बता रहा है ये लॉ कैसे पास हुआ, इस लॉ में क्या दिक्कतें थी पास होने में। कह रहे हैं जो बाय पार्टीशन गन रिफॉर्म लॉ है ना, बाय पार्टीशन मतलब क्या है, इस पे दोनों ही पार्टीज ने, मेजर पार्टीज ने अपनी अपनी वोटिंग की है, सिर्फ एक पार्टी नहीं लेके आई इसको, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन दोनों पार्टी के लोगों ने इस लॉ को, कानून को बनाया है। कह रहे जो बाय पार्टीशन दो पार्टियों वाला जो कानून है गन रिफॉर्म लॉ, जिसको टाइटल दिया गया है ये bipartisan safer community act, कह रहे ये लॉ को पास किया गया था पैसिव वॉइस में पहले अर्लियर सेनेट के अंदर, वहां की लोकसभा के अंदर। और कैसे, एक फाइनल वोट के साथ में जो था पैंसठ से तैंतीस का, पैंसठ लोग बोल रहे थे कि इस कानून को लाओ और तैंतीस लोग बोल रहे थे कानून को मत लाओ, जिसमें शामिल थे पंद्रह रिपब्लिकन्स, पंद्रह ट्रंप की पार्टी के लोग, रिपब्लिकन मतलब डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी के लोग, जिन्होंने ज्वाइन कर लिया डेमोक्रेट्स को, यानी कि जो बाइडन की पार्टी के लोगों को इस सपोर्ट में, इस मेजर के, इस पूरे कदम के जो है समर्थन में। तो रिपब्लिकन जो है ना ट्रंप वाले, वो ऐसे लॉज के खिलाफ होते हैं, और डेमोक्रेट जो है बाइडन वाले लोग जो हैं वो इस लॉज की तरफ होते हैं। तो इस तरीके से लोकसभा में पास हुआ पैंसठ तैंतीस की मेजोरिटी से, और फिर ये पास हुआ इनकी राज्यसभा में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में एक मार्जिन के द्वारा जो था दो सौ चौंतीस का एक सौ तिरानवे से, जिसमें चौदह ट्रंप की पार्टी के लोगों ने क्रॉस कर दिया आइल को, अपना दल बदल कर दिया वोट करते वक्त। तो उन्होंने ट्रंप की इस पार्टी के लोगों ने डेमोक्रेट्स का साथ दिया और इस लॉ को पास करवा दिया। समझ में आ गई कहानी? इस तरीके से लॉ पास हुआ है। लॉ की वर्ब है वाज पास्ड पैसिव में, हु की वर्ब है जॉइंट, हु आया रिपब्लिकन्स के लिए। किसी भी कानून के आगे द लगाना है, चाहे इंडिया का हो चाहे अमेरिका का हो, एक्ट है तो द लगा हुआ है, सरकारी एक्ट है, है ना। अच्छा, और इसमें कुछ देखने वाला है क्या? चलो एक क्रॉस द आइल देख लेना। देखिए आइल का मतलब होता है गैलरी और क्रॉस का मतलब होता है क्रॉस कर जाना। अब गैलरी को अगर आप क्रॉस कर रहे हो ना, तो आप बीजेपी से कांग्रेस में आ रहे हो, कांग्रेस से एसपी में जा रहे हो, एसपी से बीएसपी में जा रहे हो, समझ गए ना। दल बदलू थाली का बैंगन, क्रॉस द आइल करने वाला, गैलरी को क्रॉस करने वाला। अब देखो दल बदल करने के लिए आपने ये पूरा फ्रेज तो देख लिया, लेकिन दल बदलू के लिए एक वन वर्ड है इंग्लिश के अंदर।
One word for a politician crossing the aisle, एक ऐसा पॉलिटिशियन जो बड़ा जल्दी अपना दल बदल लेता है। बताना इस वन वर्ड को, जिन लोगों को आता है कमेंट्स में डालना, मैं भी डालूँगा कमेंट्स में, और जिनके सही होंगे उनको हार्ट्स दे दूँगा। कह रहा while the bill goes a considerable distance in reining in the relatively unhindered sale of firearms across weapon buyers profiles, it falls short for, far short of the critical regulations that Democrats have been passing pressing for. कह रहे ये पास तो हो गया लेकिन अभी भी अधूरा है। कैसे? कह रहे जहाँ ये बिल जो है जाता है, गोज करता है एक कंसीडरेबल डिस्टेंस, बहुत ही लंबी दूरी। कंसीडरेबल मतलब जिसको नज़रअंदाज ना किया जा सके, डिस्टेंस मतलब दूरी। कह रहे जहाँ ये बिल जो है बहुत आगे तक जाता है, बहुत दूर तक जाता है, और किस काम में भाई? रेन इन करने में, कंट्रोल करने में, और किसको? Relatively unhindered sale of firearms को, ऐसी फायर आर्म्स की सेल को, बंदूकों की बिक्री को जो तुलनात्मक तौर पे अनहिंडर्ड है, अनरिस्ट्रिक्टेड है, बेलगाम है। बाकी कंट्रीज में तो नहीं मिलती फायर आर्म्स, अमेरिका में मिल जाती है। तो कह रहे हैं ये बहुत आगे तक जाता है इसको कंट्रोल करने में, जहाँ और कहाँ पूरे के पूरे वेपन्स बायर्स की प्रोफाइल में, हर तरह के बायर के लिए इसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस लग गई हैं। कह रहे फिर भी, कॉमा लगा के बता रहा है, फिर भी ये उम्मीदों पे खरा नहीं उतरा, फॉल फार शॉर्ट ऑफ कर गया। फॉल शॉर्ट ऑफ का मतलब होता है पूरा खरा ना उतरना, तो ये खरा नहीं उतरा कई सारी क्रिटिकल रेगुलेशंस पे, कई सारे महत्वपूर्ण नियमों पे, जिनको जो बाइडन की पार्टी के लोग, जो डेमोक्रेट्स हैं, जिनको प्रेस फोर कर रहे थे, जिनके लिए वो जिद करते आ रहे थे। तो कई बातें उनकी नहीं मानी गई और बाकी कई बातें मान भी ली गई हैं। इस तरीके से मिला जुला सा लॉ है। बिल की वर्ब है गोस, गो एट डिस्टेंस मतलब बहुत आगे तक जाना, कंसीडरेबल मतलब बहुत ज़्यादा, रेन इन करना मतलब कंट्रोल करना, किसी को नियंत्रण में लाना। अनहिंडर्ड, अनरिस्ट्रिक्टेड, अनकंस्ट्रेंट जो बेलगाम हो, जिसके ऊपर कोई भी कंट्रोल ना हो। रिलेटिवली का मतलब है तुलनात्मक तौर पे। इसके बाद में एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री को ही रखा जाता है। रिलेटिवली के साथ में कभी कंपैरेटिव डिग्री नहीं आएगी, पता ना रूल आपको। इट की वर्ब है फॉल्स, फॉल शॉर्ट ऑफ का मतलब होता है उम्मीदों पे खरा ना उतरना। डेमोक्रेट्स की वर्ब है have been pressing for, press for करना मतलब किसी चीज़ के लिए जोर डालना, जबरदस्ती करना। चलो अब ये रेन इन देख लेना, कल भी करवाया था, आज फिर से करवा रहा हूँ। आज हो गया आपका रिवीजन, क्लास में रेगुलर रहा करो। रेन मतलब किसी चीज़ को रूल करना, ये लग, बनेगा R E I G N से, समझ गए ना, शासन करने को बोलते हैं रेन करना। लेकिन ये जो रेन इन है ये फ्रेजल वर्ब है, इसमें जी नहीं आता। इसका मतलब होता है कहीं पे लगाम लगाना, कंट्रोल करना। दोनों अलग वर्ड्स हैं, दोनों को रेन बोला जाता है, लेकिन पहले में जी आएगा जिसमें शासन है और दूसरे में जी नहीं आएगा रेन इन में जिसमें आप लगाम लगा रहे हो। टू रेन इन या rein in inflation, the RBI has decided to increase interest rates. Inflation को लगाम लगाने के लिए आरबीआई ने डिसाइड किया है कि इंटरेस्ट रेट्स को इंक्रीज किया जाएगा, लगाम लगाई जाएगी भाई, ध्यान रख लेना। तो रेन इस वाले को मत लगाया ना, ठीक है, इसी से लगाम लग जाएगी। चलो आगे बढ़े।
ये कंफ्यूजन वाले पॉइंट्स हैं, ध्यान दिया करो इनको अलग से। कह रहे the law also comes into force shortly on the heels of the US Supreme Court striking down a new court New York New York law limiting concealed carrying of guns. कह रहा है ये एक और अजीब से वक्त पे आया है कानून ये। कह रहे जो ये जो लॉ है ना, ये साथ ही साथ आता है come into force. Come into force का मतलब होता है प्रभाव में आना, अमलीकरण में आना, इंप्लीमेंटेशन में आना। तो कह रहे हैं ये लॉ जो है अपनी पावर दिखा रहा है, इंप्लीमेंटेशन में आया है बिल्कुल on the heels of, on the heels of मतलब किसी के पीछे पीछे, इमीडिएटली आफ्टर। तो ये बिल्कुल पीछे पीछे आया है यूएस सुप्रीम कोर्ट के स्ट्राइक डाउन कर देने को, कैंसिल कर देने को, न्यूयॉर्क के एक लॉ को जो लिमिट कर देने वाला था छुपे हुए कैरिंग को गन्स की, वेपन्स की। तो न्यूयॉर्क के कोर्ट ने क्या बोला था, वेपन्स को आप छुपाने के लिए जो कानून बना रहे हो, हम उस कानून को जो है ना स्ट्राइक डाउन करते हैं, हमारे हिसाब से वेपन्स को छुपाना बिल्कुल ठीक है। तो ये कानून अभी आया ही था, इस कानून को सुप्रीम कोर्ट ने अभी स्ट्राइक डाउन किया ही था कि पीछे पीछे एक नया कानून जो है बन गया जिसमें अब ऑल टुगेदर गन्स खरीदना मुश्किल हो जाएगा। तो सही वक्त पे कानून आया है, लॉ की वो है comes on the heels of मतलब पीछे पीछे, हील मतलब एडी, अगर किसी के एडी के पीछे हो तो पीछे पीछे आ रहे हो, इमीडिएटली उसको आप फॉलो कर रहे हो। स्ट्राइक डाउन करना, सेट असाइड करना, ले असाइड करना, क्वैश, एब्रोगेट, एन्यूल, कैंसल, जानते हो ना, किसी चीज़ को समझ गए ना, हटा देना। कंसील मतलब छुपा हुआ या हिडन। कह रहा है nevertheless the bipartisan character of the bill reflects the best hope for a gradual and marginal shift in the public discourse on gun ownership and its rights guaranteed by the Second Amendment of the US Constitution. कह रहा ठीक है, कह रहा फिर भी नेवरदलेस जो बाई पार्टीशन करेक्टर है, बाई पार्टीशन मतलब दो पार्टियों वाला, दोनों ही पार्टियां इसमें शामिल है, एक पार्टी नहीं है। कह रहे इस लॉ को लाने में जो दोनों का हाथ है ना, इस बिल को लाने में, ये रिफ्लेक्ट करता है इस चीज़ को, और वो चीज़ है सबसे अच्छी आशा, बेस्ट होप। और किसके लिए भाई, एक ऐसे शिफ्ट के लिए, बदलाव के लिए जो ग्रेजुअल भी होगा और मार्जिनल भी होगा, जो धीमे धीमे भी होगा और थोड़ा थोड़ा भी होगा। और किसमें, लोगों के डिस्कोर्स में, लोगों की बातचीत में, लोगों के मनस्थिति में। और किस चीज़ को लेकर के, गन की ऑनरशिप को लेकर के और इनके राइट को लेकर के जो गारंटीड बाय है अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन के सेकंड अमेंडमेंट के द्वारा, दूसरे संविधान संशोधन के द्वारा। तो अमेरिका में बहुत बड़ा हॉट टॉपिक है कि सेकंड अमेंडमेंट में लिखा हुआ है कोई भी आदमी अमेरिका में गन रख सकता है और मेरा ये अधिकार है बंदूक अपनी जेब में रखना। लेकिन इस बिल के आने से हमें पता लग रहा है कि इस कानून से अब लोग परेशान हो चुके हैं कि गन जेब में रखेंगे तो गन चलेगी, हमारे बच्चे मरेंगे। तो एक डिस्कोर्स जो है ना पब्लिक का वो बदलता जा रहा है, लेकिन मार्जिनली और ग्रेजुअली। इस करेक्टर को देख के बिल के हमें यही पता लगता है, लोगों को अकल आ रही है, कहने का मतलब ये।
कैरेक्टर की वर्ब है रिफ्लेक्ट्स, बाई पार्टीशन मतलब दो तरफा, ग्रेजुअल मतलब धीमा, स्लो एंड स्टडी, और मार्जिनल का मतलब होता है थोड़ा सा, थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा। डिस्कोर्स का मतलब होता है बातचीत, डिस्कशन, डायलॉग। अब लोगों की बातचीत भी बदलती जा रही है, लोगों की अकड़ अब जो है गन्स को लेकर के निकलने लगी है। आगे बढ़ेंगे। कह रहा the fact that such a bill passed both houses of Congress and reached Mr. Biden's desk also reflects the deep shock that the nation experienced in the recent acts of gun violence in a school in Texas and at a New York store. कह रहा है ये फैक्ट, दैट फैक्ट, कौन सा फैक्ट भाई? दैट वो ये वाला की ये ऐसा एक बिल, सच अ बिल, ये पास कर गया, निकल गया, गुजर गया कांग्रेस के दोनों हाउसेस से, अमेरिका की संसद के दोनों सदनों से, लोकसभा और राज्यसभा से, और ये पहुँच गया मिस्टर बाइडन की डेस्क तक। कह रहा है ये जो फैक्ट है ना अपने आप में कि अमेरिकन लोग इतने दुखी हो गए हैं कि ये बिल जो है बाइडन तक पहुँच भी गया, यही दिखा देता है उस गहरे शौक को, झटके को जिसको इस देश ने एक्सपीरियंस किया है, जिसका अनुभव लिया है। और कब? रिसेंट उन एक्ट्स में, उन हरकतों में जो है गन वायलेंस की, पहले एक प्राइमरी स्कूल में टेक्सास के अंदर और फिर एक न्यूयॉर्क के डिपार्टमेंटल स्टोर में। तो ये पिक्चर मैंने आपको दिखाई थी, इस पिक्चर से आप समझ जाओगे कितने छोटे बच्चे होंगे, स्कूल में आए होंगे, अभी लिखना सीख रहे होंगे, बोलना सीख रहे होंगे, इनके माँ बाप को पता लगा होगा कि किसी सरफरे ने आके इनको गोली मार दी। तो ये सब दुखी माँ बाप ही हैं जो अब अकल के मारे जो हैं इस जो कानून को लाने के लिए सब जो है जोर लगा रहे हैं। समझ में आ गई? तो ये डीप शॉक आप समझ गए किस टाइप का है। फैक्ट की वर्ब है रिफ्लेक्ट्स, बिल की वर्ब है पास्ट एंड रीच्ड, नेशन की वर्ब है एक्सपीरियंस्ड, और इसमें कुछ देखने वाला है नहीं। सब्जेक्ट वर्ब पकड़ा करो, सब चीज़ें आसान हो जाएँगी। ये ग्रीन पिंक मैं करता हूँ, आप ही के लिए करता हूँ, है ना। फॉलो करो इसको, फिर देखते हैं, आप फिर बताओ कहाँ आप कमजोर हो। कह रहा therein lies the limited scope of the bipartisan gun reform law. It does nothing to address the question of limiting the availability of this weapon, nor does it yield any quarter to the long-standing demand by Democrats to institute universal background checks for those buying the firearms. अब ये सारी चिंताएँ बताएगा अपनी कि चलो ठीक है, इन्होंने एक लॉ तो बना लिया, लेकिन लॉ जो है ना बड़ा ही कच्चा है, कमजोर सा कानून है। अब बताएगा कैसे। करे देर इन लाइज, वहीं पे लाई करता है। देर इन मतलब ठीक वहीं पे, करे बिल्कुल वहीं पे छुपा है, वहीं पे लाई करता है। लिमिटेड सा स्कोप, बहुत ही सीमित सा दायरा, और किसका? बाय पार्टीशन गन रिफॉर्म लॉ का, जो अभी भी आया है। अब देखो क्या लिमिटेड दायरा है इसका। कह रहा है ये कुछ भी नहीं करता, इट डज नथिंग, और किसके लिए? सोल्यूशन लाने के लिए, एड्रेस करने के लिए इस क्वेश्चन का जो है लिमिट करने का अवेलेबिलिटी को ऑफ दिस वेपन, इस वेपन की।
कौन सा वेपन कितना मिलेगा, इस क्वेश्चन को ये बिल्कुल भी एड्रेस नहीं करता है। और ना ही ये यील्ड करता है, नोर डज इट यील्ड, ना ही ये ला करके देता है किसी भी क्वार्टर को। क्वार्टर का मतलब होता है यहाँ पे रहम, किसी भी तरह की मर्सी। तो ना ही ये ला करके देता है किसी भी रहम को, मर्सी को, दया को, उस लॉन्ग स्टैंडिंग डिमांड के सामने, उस लंबे वक्त से बढ़ी हुई डिमांड जो है मांग के सामने, जो है डेमोक्रेटिक पार्टी के लोगों के द्वारा, ताकि वो डिमांड किस चीज़ की थी कि इंस्टीट्यूट करो, नींव रखो एक यूनिवर्सल बैकग्राउंड चेक की, बैकग्राउंड की चेकिंग की एक यूनिवर्सल मेथड की, और किसके लिए, उन लोगों के लिए जो नए फायर आर्म्स को बाय करते हैं। थोड़ा सा ट्विस्टेड सा सेंटेंस है लेकिन आसान है। फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, इसी पूरी चीज़ में लिमिटेड सा स्कोप है। इस पूरे लॉ का स्कोप ये लिमिटेड है कि इस क्वेश्चन पे बिल्कुल ये खामोश है कि कौन सा वेपन कितना बाय किया जाएगा, एक बंदूक रखोगे कि पांच रखोगे, किस प्रकार के वेपन की क्या अवेलेबिलिटी होगी। और दूसरा, इसने कोई भी रहम नहीं दिखाया इस कानून ने उस लॉन्ग स्टैंडिंग डिमांड का जो डेमोक्रेट पार्टी के लोग कर रहे थे कि एक यूनिवर्सल बैकग्राउंड चेक की एक संस्था बनाओ, जो भी आदमी फायर आर्म को खरीदने जाए उसके पहले घर जाओ, उसकी जांच करो, उसका हिस्ट्री देखो किस तरह का वो आदमी है, फिर उसको बंदूक दो। तो इस, इस मांग के ऊपर इस कानून में कुछ भी नहीं हुआ। चलिए, स्कोप आपका सब्जेक्ट है, स्कोप आपका सब्जेक्ट है और लाइज इसकी वर्ब है। देर इन का मतलब होता है ठीक वहीं पे, है ना, ठीक वहीं पे। देयर, देयर इन, इनसे अगर सेंटेंस शुरू होगा तो वर्ब के बाद में ही सब्जेक्ट को रखा जाएगा। इट की वर्ब है डज, इट आया इस कानून के लिए, लॉ के लिए। इट की वर्ब है अगेन यहाँ पे डज यील्ड। यहाँ पे सेंटेंस में इन्वर्जन हुआ है, ये मैं आपको बता दूंगा क्यों हुआ है। क्वार्टर का मतलब आप समझ लो, क्वार्टर का मतलब होता है एक चौथाई, और एक और मीनिंग भी होता है इसका, किसी पे दया या रहम। तो यहाँ पे एक चौथाई वाला मीनिंग यूज नहीं हुआ, यहाँ पे क्वार्टर का मतलब है रहम। इंस्टीट्यूट का मतलब होता है नींव रखना। दोज आया इस एडजेक्टिव की वजह से, फॉर प्रेपोजिशन के बाद में देम आना चाहिए था, लेकिन एडजेक्टिव लगने की वजह से देम को हमने दोज में चेंज कर दिया। कई बार चुक-, कर चुके हैं ये वाला ना सिस्टम अपने। चलो अब इस स्ट्रक्चर को देखेंगे, नोर डज इट यील्ड, ये कैसे बनी है भाई? ये स्ट्रक्चर बनी है नेगेटिव एडवर्ब्स की वजह से। नेगेटिव एडवर्ब्स क्या होती हैं? ये सारे के सारे वर्ड्स कैसे याद करूंगा सर? बार बार बोल करके याद करके आप जो है देख करके आपको याद रहेंगे। Hardly, barely, scarcely, seldom, never, nor, not only, nowhere, no sooner, है ना, under no circumstances, in no way. अगर ये नेगेटिव एडवर्ब्स क्लोज की शुरुआत में आ जाएं तो सेंटेंस को इन्वर्ट कर देंगी, और इसका सीधा सा मतलब है हेल्पिंग वर्ब को सेंटेंस के सब्जेक्ट से पहले रख देंगी। I have never been to Chennai, मैं कभी भी चेन्नई नहीं गया हूँ। ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर इस सेंटेंस में नेवर को मैं शुरू में लाना चाहूँ तो इस सेंटेंस को हमें चेंज करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि नेगेटिव एडवर्ब है नेवर और शुरू में आ चुकी है। अब मैं क्या करूंगा, हेल्पिंग वर्ब को उठाऊंगा और मेन वर्ब से पहले रख दूंगा। Never have I been to Chennai.
बात आ रही है समझ में? बहुत आसान है। We have seen her nowhere, हमने उसको कहीं भी नहीं देखा है। ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर नो वेयर को शुरू में मूव कर दिया जाए और मैं ऐसा लिख दूँ nowhere have, nowhere we have seen her, तो ये सेंटेंस हो जाएगा गलत। क्यों हो जाएगा? नो वेयर तो नेगेटिव एडवर्ब है, शुरू में लगा दिया आपने, शुरू में लगा दी, सेंटेंस में इन्वर्जन करो, हैव जो हेल्पिंग वर्ब है उसको सब्जेक्ट से पहले रखना पड़ेगा। वैसे ही she never lies, वो कभी भी झूठ नहीं बोलती है। अगर नेवर को शुरू में रख रहे हो तो एक काम और कर लेना, हेल्पिंग वर्ब को भी शी से पहले ले आना। हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे है नहीं, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, इसकी हेल्पिंग वर्ब होती है डज या डू। शी के हिसाब से डज आएगी, यहाँ पे लग जाएगा लाई। टेंसेज नहीं सिखा रहा हूँ मैं, टेंसेज ऑलरेडी आप जानते हो ना, बेसिक्स कर चुके हो। तो never does she lie, never have we seen her, never have I been to Chennai, इस तरीके से आप इन एडवर्ब्स को शुरू में ला करके यूज करते हो। बस यहाँ भी यही कमाल हुआ है, नोर को इस क्लोज के शुरू में रखा गया, इसलिए इट से पहले डज और मेन वर्ब इट के बाद। बढ़े आगे, कंप्लीट इंग्लिश ग्रामर की जो सीरीज है यूट्यूब पे रखी हुई है, बीसवां इक्कीसवां पार्ट है, वहाँ पे डिटेल में सारी एडवर्ब्स आपको एग्जांपल्स के साथ में करवाई हुई हैं। कह रहा है within its core ambit the law does mandate expanded background checks including state and local juvenile and mental health records of gun purchasers 18 to 20 years. अब ये इतना ही पढ़ेंगे, बहुत लंबा सेंटेंस है। कह रहा है इसके कोर एम्बिट के अंदर ही, कोर मतलब मेन, प्राइमरी, एम्बिट का मतलब है दायरा। कह रहा है इसी के जो मुख्य दायरा जो है ना, उसी के अंदर ये लॉ इस चीज़ को मैंडेट करता है, ज़रूरी बनाता है कि एक्सपेंडेड बैकग्राउंड चेक्स हों, बड़े-बड़े बैकग्राउंड चेक्स हों, जिसमें शामिल है स्टेट और लोकल जुवेनाइल और मेंटल हेल्थ रिकॉर्ड्स। स्टेट का रिकॉर्ड देखा जाए, लोकल रिकॉर्ड देखा जाए, जुवेनाइल हेल्थ देखा जाए, रिकॉर्ड देखा जाए मेंटल हेल्थ का, और किसका, गन परचेजर्स का जो 18 से 20 साल के हैं। तो एक चीज़ तो इसमें ये शामिल है। अब बाकी की चीज़ें देख लो। Closing of boyfriend loophole by denying gun ownership to convicted domestic violence offenders under certain conditions. दूसरा काम है इसमें क्लोज कर देने का उस लूप होल को, उस कमी को जिसको उन्होंने नाम दिया बॉयफ्रेंड लूप होल। ये क्या होता है? ये क्लोजिंग ऐसे होगी कि डिनाई कर दिया जाएगा, मना कर दिया जाएगा गन की ऑनरशिप को ऐसे लोगों को जो कॉन्विक्ट हो चुके हैं, जिनका दोष, जिनका आरोप प्रूव हो चुका है डोमेस्टिक वायलेंस का, ऐसे ऑफेंडर्स का कुछ कंडीशंस के अंडर। तो बॉयफ्रेंड लूप होल क्या है? एक लड़के, एक लड़का गन लेने आया आपसे 25 साल का, और वो गन लेकर के अपनी गर्लफ्रेंड को गोली मारने जा रहा था। आपने उसको चेक ही नहीं किया, वो कई बार अपनी गर्लफ्रेंड पे डोमेस्टिक वायलेंस के जो ऑफेंस जो है कर चुका है। तो ये बॉयफ्रेंड लूप होल भी बंद कर दिया जाएगा। अगर डोमेस्टिक वायलेंस करोगे अमेरिका में, अपनी गर्लफ्रेंड को मारोगे, तो आप ऐसे बॉयफ्रेंड बन जाओगे जिसको गन जो है अमेरिका में अब नहीं मिलेगी। समझ पा रहे हो ना? इस तरीके से सारे प्रोविजन इसमें मिलेंगे। फिर क्या है, red flag laws that will grant federal that will grant federal funds to states with laws enabling removal of guns from persons deemed dangerous. तो तीसरा इसमें है रेड फ्लैग का लॉ। इसमें क्या होगा, इस लॉ में मिलेंगी फेडरल फंड्स, केंद्र सरकार से कुछ पैसा, और किनको, अमेरिका की राज्यों को, स्टेट्स को। और कैसे, ऐसे लॉज के साथ में जो इनेबल करेंगे गन्स को हटाए जाने को, रिमूवल को, ऐसे लोगों से जो डीम्ड है, जो कंसीडर्ड है डेंजरस। तो ये रेड फ्लैग लॉ भी अब आ जाएगा। अगर आप एक डेंजरस आदमी हो ना, तो आपसे पुलिस जबरन आपसे घर आकर के आपसे बंदूक लेकर के चली जाएगी अमेरिका में। और लास्ट में अब ये सारी चीज़ें हो गई। अब कह रहा है यही लॉ जो है ना, ये सेट असाइड भी करता है, बाजू में रखता है। सेट असाइड करना मतलब सेव करना। लगभग nearly 13 billion for education and advocacy towards improving mental health in schools, crisis intervention, violence prevention programs, mental health worker training and school safety. तो ये 13 बिलियन डॉलर्स इतने सारे पैसों को भी साइड में रखेगा इन सब चीज़ों के लिए, एजुकेशन के लिए, एडवोकेसी के लिए, मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए, क्राइसिस के वक्त पे इंटरवीन करने के लिए, वायलेंस को प्रिवेंट करने के प्रोग्राम्स में, है ना, हेल्थ वर्कर्स की, मेंटल हेल्थ वर्कर्स की ट्रेनिंग में और स्कूल की सेफ्टी में। देखो सेंटेंस वास्तव में निहायती जो है ना बदमाश सेंटेंस है। देखो इतना लंबा सेंटेंस बनाया है इसने, तो हमने कोशिश की है इसको पीस बाय पीस पढ़ने की। अब फटाफट आगे बढ़ते हैं। एक बार मैं इसको एक बार समराइज कर देता हूँ आधे मिनट में। इसके लैम्बिट, इसके एम्बिट के अंदर ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं, सब चीज़ें शामिल हैं, जिसमें पहली चीज़ है एक्सपेंडेड बैकग्राउंड चेक्स जो है सभी के लिए, और इसमें सब ये चीज़ें शामिल हैं, है ना। इसमें बॉयफ्रेंड लूप होल भी है, वो भी बंद कर दिया गया है। इसमें रेड फ्लैग लॉज भी हैं, जिसमें किसी की बंदूक भी ले ली जाएगी ज़बरदस्ती उससे। कोई 18 से 20 का लड़का आया तो उसका रिकॉर्ड भी देखा जाएगा। और ये लॉ जो है 13 बिलियन डॉलर साइड में भी रख देता है कि सबको एजुकेट करेंगे, लोग खुद ही गन, गन रखना अपने घर में बंद कर दें। अब समझ गए होंगे स्ट्रक्चर। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है however the law does not hint at reviving the assault weapon ban of 1994, which expired a decade later, since which time this category of weapon has become the most frequently used in lethal mass shootings. कह रहा अब ये सारी अच्छी अच्छी बातें बता दी आपको मैंने, ये इतनी लंबी है ना, 150 वर्ड्स की। इसके साथ में एक बुरी बात भी है। बुरी बात ये है हाउएवर कि ये जो लॉ है ना बिल्कुल भी हिंट नहीं कर रहा, ये नाम ही नहीं ले रहा, हिंट ऐड कर ही नहीं रहा है। और किस चीज़ का नाम नहीं ले रहा, रिवाइव करने का असॉल्ट वेपन बैन को। असॉल्ट वेपन आप जानते हैं बड़ी बंदूकें हैं जिनमें आपको बिना रिलोड किए लंबा जो है कार्ट्रिज मिलता है ना, A K forty seven fifty six. तो ये लॉ जो है ना बिल्कुल नाम ही नहीं ले रहा इन असॉल्ट वेपन्स के बैन को रिवाइव करने को, जो उन्नीस सौ चौरानवे में लगा था और जो एक्सपायर हो गया था दो हज़ार चार में दस, दस साल के बाद। करे जब से, सिंस विच टाइम, जब से ही ये कैटेगरी ऑफ वेपन जो है असॉल्ट वेपन है, ये बन चुके हैं सबसे ज़्यादा frequently used weapons lethal mass shootings में, बहुत ही मारक बड़े स्केल की शूटिंग्स में। तो ये जो उन्नीस सौ चौरानवे में इन्होंने करके दिखाया था ना असॉल्ट वेपन को बैन करने का काम, ये, ये बैन जो है फिर से इस बार के कानून में नहीं कर पाए। लॉ की वर्ब है does not hint, hint at करना, किसी चीज़ की तरफ इशारा करना, ध्यान रख लेना हिंट के बाद, बाद में एट आएगा, ऑन नहीं आएगा। हिंट ऑन नहीं होता, हिंट एट ही होता है। विच की वर्ब है एक्सपायर्ड, विच आया है असॉल्ट वेपन बैन ऑफ नाइनटीन नाइंटी फोर के लिए, कैटेगरी की वर्ब है हैज बिकम। लीथल मतलब डेडली यानी कि मारक। अब देखो लास्ट में है कंक्लूजन, कह रहा है while the B S C act is a welcome step in the right direction, the US has a long road ahead and complex questions to resolve regarding its obsession with unrestricted gun ownership before mass shootings in public places stop occurring. अब यहाँ से इस आर्टिकल की पूरी सोल मिल जाएगी आपको, आत्मा मिल जाएगी। कह रहा है जहाँ ये अच्छा अच्छा प्यारा प्यारा जो एक्ट है ना, ये एक वेलकम स्टेप है, सब इसका तहे दिल से स्वागत करते हैं और ये स्टेप है राइट डायरेक्शन में, सही दिशा में। कह रहा है वहीं पे अमेरिका की आज भी एक लंबी सी रोड बाकी है, लंबा सफ़र तय करना बाकी है। America US has a long road ahead. और कई पेचीदा सवाल भी इसके सामने हैं, कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस भी हैं जो इसको रिजॉल्व करने बाकी हैं। और किस बारे में? इसके उस जुनून के बारे में, ऑब्सेशन के बारे में, मेनिया के बारे में, जो है बेलगाम गन की ऑनरशिप का। एक आदमी है, खाने को दाने नहीं है, लेकिन दो दो बंदूकें लेके घूम रहा है। तो ये जो बेलगाम गन ऑनरशिप है ना, जो जुनून है इसका, इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना अभी भी बाकी है। और कब बाकी है भाई? इससे पहले कि अमेरिका में मास शूटिंग जो है पब्लिक प्लेसेस में वो रुक जाएं, अकर होना, टेक प्लेस होना, ट्रांसपायर होना। तो ये सारा अच्छा अच्छा एक्ट है, सही स्टेप है, सही डायरेक्शन में, लेकिन अभी भी कई सवाल और लंबी सी एक दूरी बाकी है। अमेरिका को अभी पहले समझना होगा उसको कि हमारा जुनून किस चीज़ का है, बेवकूफ़ी भरा गन्स जेब में रखने का। एट की वर्ब है इज, अमेरिका की वर्ब है हैज़, शूटिंग्स की वर्ब है स्टॉप, ऑब्सेशन, मेनिया, जुनून, अनरिस्ट्रिक्टेड, अनहिंडर्ड, अकर होना, टेक प्लेस होना, किसी चीज़ का घटित होना। इंटरेस्टिंग आर्टिकल था ये, एक सेंटेंस छोड़ दो तो बहुत सिंपल था पढ़ने में मेरे हिसाब से, है ना। अब आ जाओ अपने आज के क्विज पे। छः में से कितने मार्क्स मिले ज़रूर से बताया करो। सब लोग से मैं एक्सपेक्ट करता हूँ पूरा आर्टिकल देखते हो तो इस क्विज को आपको ट्राई ज़रूर से देना है। सबसे पहले पूछ रहा है सेट असाइड का क्या मीनिंग होता है, तो इसके दो मीनिंग होते हैं सर। अगर दोनों मीनिंग आ रहे हैं तो डी आपका आंसर है, और अगर दोनों में से एक भी नहीं आ रहा तो ऐसा हो नहीं सकता, एक तो आएगा ही आएगा और उसको आप चूज कर लेना, ठीक है।
सेकंड में आपसे पूछा है ऐसा आदमी जो जंप साइड्स करे, जंप साइड या जंप शिप करने का मतलब आप समझ चुके हैं दल बदल करना। तो ये जंप साइड या जंप शिप करने वाला आदमी वन वर्ड में क्या कहलाएगा? तो ये मैंने आपको पूछा था क्वेश्चन, वही वाला है ये, है ना। फिशरमैन बोलेंगे, टर्नकोट बोलेंगे, पायरेट बोलेंगे, लुटेरा बोलेंगे, सेलर बोलेंगे। तो भाई इन चारों वर्ड्स को डिक्शनरी में डाल लो, अगर नहीं आता तो बड़ा सिंपल सा है, आपको ज़िंदगी भर याद रहेगा। अब आ जाओ तीसरे चौथे पे, दो क्वेश्चन, दो आपके सामने एरर्स हैं, फाइंड आपको करनी है, हिंट मैं दे देता हूँ, दे दूँ हिंट। पहली है नेगेटिव एडवर्ब से रिलेटेड और दूसरी है हिंट नाम की वर्ब से रिलेटेड। अब आप खुद समझदार हो, ग्रेजुएट हो। अब आ जाओ लास्ट के दो क्वेश्चंस पे। पहला है क्लोजेस का, इसमें आपसे पूछा गया है आ, यहाँ पे क्या लगाएं। ऑफ कोर्स इन चारों में से सही वर्ड आपको निकालना है। Transcend, transpire, transgender, transit, transport जो भी लिखे हुए हैं सही मीनिंग का वर्ड आपको यहाँ पे फिट करना है। और सिक्स्थ में भी अगेन आपके पास चार वर्ड्स हैं, सही मीनिंग वाला वर्ड आपको फिट करना है, स्टेलमेट, डिस्कोर्स, Glimmer या प्रीऑक्यूपेशन। अब देखो सारे वर्ड्स करवा चुका हूँ मैं, ये ऐसा नहीं है कुछ नया आप देख रहे हो, सबके मीनिंग जानते हो, कोशिश करो। छः छः क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट से मिलेंगे, फर्स्ट कमेंट में डाल रहा हूँ, मेरे आंसर से अपना मैच कर लेना, हिंट्स भी आपको मिल जाएंगी। और आउट ऑफ सिक्स कितने मार्क्स मिले कमेंट्स में ज़रूर से बताएं। आपसे लूँगा इजाज़त कल तक के लिए। कोर्सेज अगर चाहिए हो तो एप्लीकेशन पे अवेलेबल है, SSC राइटिंग और बैंकिंग का, आप जाकर के इनको अवेल कर सकते हैं। आ, कोई भी सवाल हो एप्लीकेशन से रिलेटेड, कोर्सेज से रिलेटेड, मेरी ऐप, मेरी टीम से बात करें, ये नंबर है व्हाट्सअप, ज़रूर से इन पे मैसेज कर सकते हैं। अंटिल देन एक लाइक और शेयर, साइनिंग आउट।